Hello everyone, a very warm welcome to all of you in my YouTube channel. मैं हूं डॉक्टर प्रतिभा, आपकी फिजियोथेरेपिस्ट। आज की इस वीडियो में हम bow legs के बारे में बात करने वाले हैं। ये एक मेडिकल कंडीशन है जिसे genu varum भी कहते हैं। इसमें सीधा खड़ा होने पर पैर बाहर की तरफ गोलाई के शेप में मुड़े हुए नज़र आते हैं। जिस तरीके से एक धनुष का आकार होता है, पैरों में भी ठीक वैसे ही एक आकार गोलाई की शेप में नज़र आता है और इसके इसी कारण से इसे bow legs कहते हैं। इसमें ऊपर की तरफ हिप जॉइंट और नीचे की तरफ एंकल जॉइंट अपनी पोजीशन में रहते हैं, लेकिन मिडिल पोर्शन यानी नीज बाहर की तरफ बेंड होकर एक दूसरे से दूर जाने की कोशिश में रहती हैं। दूर जाने के साथ लेग बोन्स में थोड़ा रोटेशन भी होता है। रोटेशन बाहर की तरफ होता है, जिसके कारण से नीज बाहर की तरफ प्रेस आउट होने लगती है। ऐसा ग्लूटियाई मसल्स की टाइटनेस के कारण होता है। इस कंडीशन को ठीक करने के लिए आपको नीज़ को अंदर की तरफ लाना होगा, जिसे अडक्शन कहते हैं, और साथ में अंदर की तरफ रोटेट भी करना होगा, जिसे इंटरनल रोटेशन कहते हैं। मतलब इन दोनों मूवमेंट्स के लिए आपको अपनी अडक्टर्स और इंटरनल रोटेटर्स मसल्स को स्ट्रेंथन करना होगा और साथ में ग्लूटियाई मसल्स की स्ट्रेचिंग करनी होगी। तो चलिए bow legs की कंडीशन को ठीक करने के लिए एक्सरसाइजेस करना शुरू करते हैं। फर्स्ट एक्सरसाइज है टोज इन स्क्वाट। ये एक्सरसाइज करने से आपकी इनर थाई मसल्स यानी अडक्टर मसल्स स्ट्रेंथन होंगी और नीज वापस से पुल होकर सेंटर में आने लगेगी। ये एक्सरसाइज करने के लिए अपने दोनों पैर के बीच में तीन इंचेस के गैप के साथ खड़े हो जाइए और फिर अंगूठों को आपस में मिला लीजिए। इसके बाद बाजुओं को सीधा करके स्क्वाट करना शुरू करिए। इसे करने में नीज ज्वाइन होने के कारण थोड़ी रेंज ऑफ मोशन कम रहेगी, पर कोई बात नहीं, जितना नॉर्मली स्क्वाट कर पा रहे हैं उतना काफ़ी है। इसमें कोशिश करें 10 सेकंड्स तक इस पोजीशन को होल्ड करने की। इस एक्सरसाइज के आपको दिन में तीन से चार सेट्स करने हैं और एक सेट में 10 से 12 बार रिपीट करना है। अब नेक्स्ट एक्सरसाइज पर आते हैं जो है side lying hip internal rotation. ये एक्सरसाइज करने से आपकी hip internal rotators muscle strengthen होंगी, जो थाइस को अंदर की तरफ रोटेट करती हैं। इस एक्सरसाइज को करने के लिए एक करवट से लेट जाइए, फिर दोनों घुटनों को 90 डिग्रीज तक बेंड कर लीजिए। अब ऊपर वाले लेग को अंदर की तरफ घुमाते हुए फुट को ऊपर की ओर उठाना शुरू करना है। जितना आप लेकर जा पा रहे हैं ऊपर तक, उतना आपको लेकर जाना है। यहाँ 10 सेकंड्स तक होल्ड करना है और फिर रिलैक्स होकर फिर से सेम एक्सरसाइज को 10 बार रिपीट करना है।
एक्सरसाइज को करते समय एक बात का ध्यान रखें कि आपकी बॉडी हेड से लेकर नीज तक बिल्कुल सीधाई में रहनी चाहिए। इस एक्सरसाइज के भी आपको दिन में तीन से चार सेट्स करने हैं और एक सेट में दस से बारह बार रिपीट करना है। नेक्स्ट एक्सरसाइज है फिगर फोर स्ट्रेच। इस एक्सरसाइज से आपकी ग्लूटियाई मसल्स की टाइटनेस कम होगी, वो रिलैक्स होंगी और जिससे पैरों का बाहर की तरफ फैलना और बाहर की तरफ घूमना इसको कम करने में हेल्प होगी। ये एक्सरसाइज करने के लिए कमर के बल सीधा मैट पर लेट जाइए और दोनों नीज़ को मोड़ लीजिए। अब अपने राइट लेग के एंकल को लेफ्ट लेग की नी पर रखकर दोनों हाथों से फोल्डेड नी को अपनी ओर खींचना शुरू करिए। ऐसा करते ही आपको अपने राइट लेग थाई में स्ट्रेच फील होगा। ध्यान रखें, ये स्ट्रेच टॉलरेबल रेंज में होना चाहिए, कोई दर्द ना हो। इस स्ट्रेच को आपको 30 सेकेंड्स तक मेंटेन करना है और फिर रिलैक्स हो जाना है। रिलैक्स होकर सेम एक्सरसाइज को फिर से राइट लेग के लिए दो बार और रिपीट करना है। तीन बार राइट लेग ग्लूटियल मसल्स को स्ट्रेच करने के बाद फिर तीन बार लेफ्ट लेग की ग्लूटियल मसल्स को स्ट्रेच करना है, यानी तीन तीन बार दोनों लेग्स के लिए रिपीट करना है। ऐसा आप दिन में दो बार करें। अब आते हैं लास्ट एक्सरसाइज पर, जो है बॉल प्रेस टो टच। इस एक्सरसाइज से आपकी लेग की अडक्टर मसल्स एक्टिवेट होंगी, जो नीज को अंदर की तरफ लाने में हेल्प करेंगी। एक्सरसाइज करने के लिए आप एक बड़े साइज़ की बॉल लीजिए और फिर उसे दोनों घुटनों के बीच में फिट कर लीजिए। अब दोनों घुटनों को सीधा रखते हुए और बॉल को घुटनों से दबाते हुए आपको आगे की तरफ झुकना है और पंजों को टच करना है। अगर पंजे टच नहीं हो रहे हैं तो जितना नीचे जा पा रहे हैं उतना जाना है और फिर वापस से सीधा हो जाना है। इस एक्सरसाइज के भी आप दिन में तीन से चार सेट्स करिए और एक सेट में दस से बारह बार रिपीट करिए।
फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई है तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें और अगर आपको लगता है कि ये वीडियो आपके किसी फ्रेंड या रिलेटिव के लिए इन्फॉर्मेटिव है तो उसे इस वीडियो का लिंक ज़रूर शेयर करें। Thank you.